नमस्कार दर्शकों नजरालते आज की फटाफट बुलेटिन पर टोक्यो उलम्पिक में शुक्रवार को 19 नए मामले सामने आए कोरोना संक्रमन के मामले बढ़कर 106 हुए इन में से 11 खिलाडी चेक गनराज जदल का 6 सदस से और 4 खिलाडी पॉजिट हुपाया गया मद्य प्रदेश में आज से गर्भवती महिलाओ को कोरोना वैक्सिन लगाई जाएगी गर्भवती महिलाओ का ठीका करण ऑन साइट पंजियन के माध्यम से किया जाएगा ठीका करण प्रदेश के सभी मेडिकल कॉलेज, जिला अस्पताल, सिविल अस्पताल वह सामुदा एक स्वास्थ केंद्रों पर होगा कोरोना वाइरस संक्रमेंट की दूसरी लहर के कमजोर पड़ते ही केंद्र ने की तरह अब राजस्थान में भी स्कूल खोलने की तयारी शुरू, दो अगस से खुलेंगे पहली से बारवी तक के स्कूल केंद्र ने मीडिया में आई उन खबरों को निराधार और तथ्यत्मक रूप से गलत करार दिया जिन में दावा किया गया था कि सरकार ने कोविड-19 की दूसरी लहर के दौरान 13,000 उपयोग में न लाए गए वेंटिलेटर को रखा था इन्हे राज्जो केंद्र शासित प्रदेशों को नहीं भेजा गया मद्वर्देश और महाराष्टा की बीच यातरी बसों की अंतर जाती आवाज अही पर लगे प्रतिबंग को मद्वर्देश सरकार ने 28 जुलाई तक के लिए बढ़ाया इससे पहले संबन में जारी आदेश 21 जुलाई तक प्रभावी था केंद्रिय मंत्री और भाजपा नेता मिनाक्षी लेखी ने गुरुवार को तीन तुच्वी कानों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे किसान संगठनों के अलोशना करते हुए उन्हें मवाली करार दिया विवाद बढ़ने पर मांगी माफी पीमसी सांसर शंतनु सैन ने राजसभा में केंद्रिय मंत्री अश्वीनी वैशनाओ से कागत छीन करत फाड़े शंतनु सेन को निलम्बित करने का प्रस्ताओ पेशकरी की सरकार वैशनाओ समय पेगासस सोफ्ट्वेर के जरिये भारतियों की जासू सी करने संबंदिक खबरों और इस मामले में विपक्ष के आरोपो पर बयान दे रहे थे महराष्टर में बारी से तबाही सड़क और रेल यातायत पर पड़ा बुरा असर NDRF तैनाथ कोकन में रेल सेवा प्रभावित होने से 6000 यात्री फसे पीए मोधी ने सीम ठाकरे से की बात जमु कश्मीर में 12 मुला जिले के सोपोर में मुढभेड फयाजवार समें दो आतंग की धेर कानाचक सेक्टर ने सुरक्षा बलो ने ड्रोन को मार गिराया ड्रोन से विसकोटक सामगरी भी बरामा दिपिका कुमारी तीरंदाज इस परदा के महीला वेक्तिगत रिकवर रैंकिंग दौर में नववे स्थान पर दुनिया की नंबर एक तीरंदाज दिपिका ने 663 स्कोर किया तोके उलम्पिक में भारत की पदा कुमीद है दिपिका अंते 32 एलिमिनेशन दौर के मुकाबले 27 जुलाईग ये तो पिटावट गुलेटिन और ताज़ा अपडेट के लिए लगातार जुड़े रही है हमारे साथ यानि की विजिट कीज़े वैबदुनिया डौट कॉम पर वैब दुनिया की सभी से अपील है कि भीड भार से बचे मास्क पहने वह सैनिटाइजर का इस्तमाल करें साथ ही सोशल डिस्टंसिंग का पूरा पालन करें